सत्रह अक्टूबर को आश्विन शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि और मंगलवार का दिन है। सत्रह अक्टूबर के दिन माँ दुर्गा के तीसरे स्वरूप माँ चंद्रघंटा की उपासना की जाएगी। मंगलवार के दिन आपको बहुत ही आसान सा उपाय करना है। इस उपाय को करने से आपके जो भी गुप्त शत्रु हैं और जो आपसे ईर्ष्या करते हैं, जिसके कारण आपको नज़र लग जाती है या आपके अंदर या आपके घर में जो भी नकारात्मक शक्तियां हैं वो, तो आपको ये उपाय ज़रूर करना चाहिए। बहुत ही आसान सा उपाय है। माँ दुर्गा की तीसरी शक्ति माँ चंद्रघंटा का जो स्वरूप है बहुत ही शांतिदायक और कल्याणकारी है। उपाय को समझाने का पूरा प्रयास करूंगी। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। माता चंद्रघंटा के माथे पर घंटे के आकार में अर्धचंद्र विराजमान है और इसीलिए आपको पूजा की घंटी से आपको ये उपाय करना है। आपको रात्रि में यानी कि सूर्यास्त के बाद आप ये उपाय कभी भी कर सकते हैं। यदि आप आपके दुकान पर हैं तो दुकान पर भी आप ये उपाय कर सकते हैं और यदि आप आपके घर पर हैं तो घर पर आप ये उपाय कर सकते हैं। बहुत ही आसान सा उपाय है। जहाँ कहीं भी आपका मंदिर है वहाँ से आपको घंटी उठानी है। बहुत ध्यान से समझना, जो भी आप रोज़ की पूजा करते हैं वह तो आपको करना ही है, साथ में पूजा करने के बाद आपको घंटी उठाना है और सबसे पहले देवी के सामने जो दीपक अगर आपने पहले से ही जला रखा है तो वह ऐसे का ऐसा रखे रहने दें। यदि आपने माता जी के सामने कोई भी दीपक नहीं जलाया है तो आपको एक लंबी बाती वाला एक दीपक जलाना है और उसके बाद मंदिर से आपको घंटी बजाना है और पूरे घर में आपको घंटे नाद करना है। ध्यान रखें, घंटी की आवाज़ से आपके घर में जो भी नकारात्मक शक्तियां होंगी वह दूर चली जाएगी और साथ ही साथ यह जो घंटी है इसकी ध्वनि भी आपके शरीर पर पड़ेगी और आपके शरीर के अंदर की सारी नकारात्मक शक्तियां भी दूर होंगी। आपके जीवन में जो भी गुप्त शत्रु हैं उनका विषय होगा। यह जो घंटी है आपको पूरे घर में बजानी है, अशुद्ध स्थान पर आपको नहीं ले जाना है। पूरे घर में घंटी बजा करके अंत में वापस से आपको यह घंटी आपके घर के मंदिर में रख देनी है। जब आप घंटी बजाएंगे तो आपको माता रानी के बीज मंत्र ऐम श्रीम शक्ति नमः का जाप करते रहना है। बस इतना सा उपाय आपको Navratri के तीसरे दिन करना है। माता रानी आपकी झोली खुशियों से भर देंगे। उपाय को वीडियो के माध्यम से समझाने का पूरा प्रयास किया है। अगर फिर भी कुछ समझ में ना आए तो कमेंट में पूछ लेना, गलती नहीं करना। हर हर महादेव। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबा दें ताकि वीडियो की सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। धन्यवाद।